नमस्कार, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे brain of bihar पे देख रहे हैं। पिछले सप्ताह में हमने एक वीडियो डाला था जो कि लेडीज़ सुपरवाइज़र की जो बहाली चल रही है बिहार में, उसी के ऊपर था। तो काफ़ी लोग देखे हैं उसको, तो मैं सोचा कि इस क्रम में एक और वीडियो मैं उसी पे बना दूं। हमने उसमें जिक्र किया है कि बिहार से जितने लोग पास आउट हैं उन लोगों को अलग से पंद्रह पॉइंट या बीस पॉइंट दिया जाए, तभी वो कंपटीशन में शामिल हो पाएंगे। अन्यथा जो कट ऑफ का पॉइंट गया है 99 गया है, उसमें 90% लोग बिहार से पास आउट जो हैं ग्रेजुएशन, वो नहीं आ पाएंगे। चाहे वो उनका वो मेरिट लिस्ट में पचास नंबर पे हों, चाहे पंद्रह हज़ार नंबर पे हों, क्योंकि टॉप लोग जो रहेंगे उन्हीं का ज्वाइनिंग होगा। आपका वेटिंग में आ जाएगा, काउंसलिंग काउंसलिंग में बुला लिया जाएगा आपको, लेकिन ज्वाइनिंग नहीं होगा आपका। तो इससे संबंधित ही कुछ सुझाव था जो मैं इस वीडियो में आप लोगों को दे रहा हूँ। पहला तो कि आपत्ति मांगा गया है, तो आपत्ति आप कैसे भेजेंगे? मेल से मांगा गया है हर एक जगह, तो मेल तो आपत्ति में ये करें, अगर आपका कोई पॉइंट कैलकुलेशन में गड़बड़ी है, आपके द्वारा ही हो गया है, ज़्यादा कम डाला गया है, तो उसमें आप डाल सकते हैं। दूसरा एक पॉइंट है कि आप आपत्ति इसलिए करें कि जो भी टॉप कैंडिडेट हैं, टॉप हंड्रेड का हमको मार्कशीट प्रोवाइड कराया जाए, उसको स्कैन करके और संबंधित जिला के वेबसाइट पर डाल दिया जाए, ताकि हम लोग देख लें कि वो उनकी डिग्री किस यूनिवर्सिटी की है और कितना परसेंट है, या फॉर्म भर, भरते समय उन उनसे भी गलती हो गई है और परसेंटेज जैसे साठ परसेंट था, अस्सी डाल दिए, नब्बे डाल दिए हैं। लेकिन बात यहाँ पर ये फंसती है कि हार्ड कॉपी मंगवाया गया था जिसका कोई औचित्य नहीं था। तीस से चालीस सीट है एक ज़िला में एवरेज, और उसके लिए आवेदन एवरेज बीस हज़ार के आसपास एक ज़िला में आया है, और तीस आवेदन पे लमसम पाँच गुना लोगों को भी काउंसलिंग में बुलाया जाता है, तो डेढ़ सौ आदमी हुए। तो डेढ़ सौ आदमी का वेरिफिकेशन किया जा सकता था, या उनसे आप जाति, आय, निवास सब कुछ मांग लेते वेरिफिकेशन के समय। तो आप क्या किए कि मांग दिए जब फॉर्म अप्लाई हो रहा था तभी कि आप सब सर्टिफिकेट के साथ साथ जाति, निवास, आचरण और अंडरटेकिंग हमको बाई पोस्ट भेज दीजिए, जिसमें काफ़ी परेशानी उठाना पड़ा। एक तो, तो बेरोजगार लोग हैं वहीं फॉर्म भर रहे हैं, और दूसरा महिला हैं, इनको किस कहीं किसी ऑफिस में अगर काम भी करवाना है तो हो सकता है किसी को लेके जाना पड़े। जब आपको मार्क्स के बेसिस पर शॉर्ट लिस्ट करके।
और काउंसलिंग के लिए बुलाना है, तो अब आप टोटल लोगों से क्यों मांग देंगे कि सारा सर्टिफिकेट अप्लाई करते समय ही भेज दीजिए। एक आदमी का एक एप्लीकेशन पे आप तो बोलेंगे कि फॉर्म फ्री में अप्लाई हुआ है, लेकिन एक हज़ार से दो हज़ार तक खर्चा आया था अप्लाई करने में। उसके बावजूद बहुत सारा ज़िला ऐसा है जो कि सारे कैंडिडेट का लिस्ट भी साइट पे नहीं डाल रहा है, शॉर्टकट में चल रहा है। जैसे पटना को ही ले लीजिए, क्योंकि पटना राजधानी है, यहाँ जितने लोग हैं वो सब लोग स्मार्ट हैं विभाग में, तो अपना स्मार्टनेस दिखाते हुए सारे लोगों का लिस्ट पब्लिश नहीं करते हैं और केवल ना पॉइंट पब्लिश किया गया। हम देखें अठहत्तर आदमी और नब्बे आदमी, दो लिस्ट पब्लिश है जिसमें इन लोगों को काउंसलिंग के लिए सीधे बुला दिया गया है। अब आप बूझते रहिए, समझते रहिए अपने दिमाग में कि क्या कटअप है नहीं है, कितने लोग अप्लाई किए थे, क्योंकि ये पटना है, राजधानी है, यहाँ सब स्मार्ट लोग बैठे हैं, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। बाकी जो जिला है, कुछ कुछ जिला बहुत अच्छा से दिया है, उसको असेंडिंग ऑर्डर में दिया है, कुछ कुछ जिला वैसे ही डाल दिया है, जैसे अप्लाई आप एक्सपोर्ट किए ना सॉफ्टवेयर से, उसको ले आके वेबसाइट पर डाल दिया गया है। ना असेंडिंग है, ना डिसेंडिंग है, ना ग्रुप वाइज है, जिसके चलते लोगों को दिक्कत ना हो। तो हम जो भी वीडियो अपना डालते हैं तो उसमें मेरा कुछ ना कुछ योगदान रहता है कि हम उस पर वर्किंग करते हैं। ऐसे ही नहीं आपको न्यूज़ बताते हैं हम आके कि यहाँ का मेरिट लिस्ट आ गया, वहाँ का, वो तो आप लोग देख लेते हैं, सब लोग को अपने ज़िला का वेबसाइट पता है और जाएंगे वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। तो हम अगर टाइम आपको दे रहे हैं कि कोई काम एक घंटा मेहनत करके उसको शॉर्टलिस्ट करते हैं, और जो काम का चीज़ है हम सब अपने डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं पीडीएफ में कि आप लोग डाउनलोड करके देख लें, क्योंकि अड़तीस ज़िला है और मेरिट लिस्ट अड़तीस ज़िला को का अड़तीस प्रकार से आ रहा है, कहीं कम्युनिकेशन नहीं है एक दूसरे से कि किस तरह से पब्लिश करना है, फॉर्मेट क्या है। तो काफ़ी कन्फ्यूजन हो गया है लोगों को। ना टाइमिंग का है कि इतना दिन के अंदर पटना से लमसम दस बार लेटर सब विभाग को चला गया जिला अधिकारी कि जल्द से जल्द इसको पब्लिश करें, तो उसके बाद भी पंद्रह सोलह ज़िले का ही अभी तक शायद आ पाया है। तो दो साल में अभी भी गारंटी इसका नहीं है कि जो हार्ड कॉपी आप भेजे हैं वो पहुंचा है या उससे ये मिला के लिस्ट पब्लिश हो रहा है कि उसका अगर आप गलती से उसमें अपना अंक ज़्यादा डाल दिए हैं और जो हार्ड कॉपी भेजे हैं उसमें उससे देख के इस लिस्ट को सही किया गया है कि नहीं किया गया है, इसका भी जानकारी कहीं नहीं है। अगर सॉफ्टवेयर से डाउनलोड करके डायरेक्ट उसी को वेबसाइट पे डाल देना था तो दो साल तीन साल का टाइम क्यों लिया गया इस लिस्ट को डालने में?
एक ठो तो इस तरह का विज्ञापन निकलता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा लोग अप्लाई करें। लमसम एक ज़िला में अगर बीस हज़ार अप्लीकेशन है तो अड़तीस ज़िला का सात लाख से ऊपर हो गया अप्लीकेशन। तो ये तो सब सरकार करती है इलेक्शन को देखते हुए कि जब इलेक्शन रहेगा तो ऐसा एडवर्टीजमेंट निकालिए कि बहाली तो पंद्रह सौ का लेना है, लेकिन सात लाख लोग उसमें इन्वॉल्व हो जाए। सात लाख लोग होंगे कि बहाली निकल रहा है, वोट देंगे। तो पिछला इलेक्शन में आपका अप्लाई हुआ था और अगला जब इलेक्शन आएगा तब तक ज्वाइनिंग होगा, वो भी पंद्रह सौ लोगों का। सात लाख लोग अप्लाई किए, पंद्रह सौ लोगों का ज्वाइनिंग होगा, डिग्री डाला जाए। और इसका वेरिफिकेशन ऐसे नहीं होगा, उसका भी रास्ता है। जिस यूनिवर्सिटी से नब्बे परसेंट का वो सर्टिफिकेट लगाए हुए हैं, उसमें उस यूनिवर्सिटी का उस वर्ष का टॉपर का क्या परसेंटेज था, उससे दो मिनट में सामने आ जाएगा। हो सकता है कि यूनिवर्सिटी के टॉपर ही होंगे नब्बे परसेंट वाले। 2018 का विज्ञापन है और इस पे दो पेज नया लगा दिया गया है, बाकी सब कुछ सेम है, कोई बदलाव नहीं किया गया। दो पेज में दो मेजर चेंजेस किए गए हैं। सरकार जो अपना करना है काम उसको शॉर्टकट में चल रही है कि अगर आठ पेज का विज्ञापन 2010 का है तो 2019 में उसी से काम चला ले रही है, ताकि किसी को मेहनत नहीं करना पड़े। और आपका जहाँ तक सवाल है, वहाँ आपका अप्लाई करते समय ही आपका आचरण चाहिए, अंडरटेकिंग चाहिए, नमाज चाहिए, सब कुछ आपसे पहले ही चाहिए, क्योंकि आप बेरोजगार बैठे हुए हैं घर पर। कुछ दौड़िए, काम कीजिए, ताकि लगे कि हाँ कुछ कर रहे हैं। तीसरा चीज़ है कि आप लोग, सरकार तो मांगेगी जैसे उसको समझ में आएगा, जो अप्लाई कर रहा है उसकी भी तो अपनी समझ होनी चाहिए। जिसका जो नौकरी परसेंटेज बेसिस पे होना है उसमें साठ परसेंट सत्तर परसेंट वाले अप्लाई किए हैं, पचास परसेंट वाले भी किए हुए हैं। तो अपना अनुमान आप अपने से लगा सकते हैं, अपना असेसमेंट कि क्या इसमें मेरा होगा नहीं होगा, तो क्यों हम अप्लाई कर रहे हैं, क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हैं। दूर दूर तक होने का जिसमें चांस नहीं है। एग्जाम के बेसिस पे होता तो अप्लाई करते कि जो मेरिट में आएगा उसका होगा, नंबर से कोई मतलब नहीं है। यहाँ तो बेसिक ही है कि मैम आपका विज्ञापन में ही है कि नंबर पे होना है। तो अपना भी समझ का परिचय दीजिए थोड़ा सा, जो लोग अप्लाई कर रहे हैं देख लें अपना कि हमारा होने वाला है कि नहीं होने वाला है। तो अपना असेसमेंट करके ही कोई फॉर्म डालें, क्योंकि आप परेशानी आप ही को हो रही है। और बहुत लोग ये भी पूछ रहे हैं कि कब तक आएगा मेरिट लिस्ट और ज्वाइनिंग, तो हम तो सरकारी विभाग से नहीं है कि सबकी जानकारी हमको रहती है। तो मेरा जहाँ तक अनुमान है कि होली तक सब जगह का पब्लिश कर दिया जाएगा जो लिस्ट है। काउंसलिंग होगा होली बाद और ज्वाइनिंग का कोई भरोसा नहीं है। अगर कोरोना वोरोना दोबारा नहीं आता है तब इस साल होने की उम्मीद है, नहीं तो तेईस चौबीस जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
क्योंकि होली जब आ रहा है तो होली का छुट्टी सरकारी विभाग में दस दिन पहले और दस दिन बाद तक चलता है। तो आप लोग अपना होली मनाइए विभागीय लोग, लेकिन जो बेरोजगार हैं उनका कितना होली और दिवाली नहीं मन रहा है आप लोगों के चलते, इस पे भी ध्यान दीजिए। क्योंकि होली बीतेगा तुरंत मार्च क्लोजिंग है, मार्च क्लोजिंग में कुछ होगा नहीं, करना किसी को कुछ नहीं रहता है मार्च क्लोजिंग में, सब कुछ ऑनलाइन हो गया है आजकल। लेकिन उसके बहाना एक दो महीना टाल दिया जाएगा कि मार्च क्लोजिंग हो गया, नया फाइनेंशियल ईयर आ गया, इस फाइनेंशियल ईयर में आप लोगों का सैलरी का बजट है कि नहीं है, इस पर भी ध्यान देना होगा। ज्वाइनिंग के लिए आप हल्ला करिएगा उससे नहीं होगा, आपको देने के लिए सैलरी सरकार अलॉट की है कि नहीं की है इस पर डिपेंड करता है कि ज्वाइनिंग कब होगा और आपका वेतन कब से आने लगेगा अकाउंट में। लेकिन हमारा एक रिक्वेस्ट है सरकार से कि जो कि जिसमें सब फॉर्म अप्लाई करते समय आप सर्टिफिकेट ले लीजिए, स्कैन करके ले लीजिए, ये अननेसेसरी जो कि डिपार्टमेंट से आपको बनवाना है वो डिक्लेरेशन आप ले लीजिए कि हाँ हम इस कास्ट के हैं, ये मेरा निवास है, और जब आपका काउंसलिंग होगा तो आप अपना सब कुछ पेपर बनवा के एक महीना पहले आपको बता दिया जाएगा, लेके आ जाइएगा। अप्लाई करते समय जो मांगा जा रहा है ये सरासर गलत है, इस पे ध्यान दिया जाना चाहिए। जब इस वैकेंसी में पांच सब्जेक्ट को वरीयता दी गई है, पांच या छः सब्जेक्ट है, क्वालिफिकेशन को ग्रेजुएशन क्यों लिखा गया है? सब लोगों को अप्लाई करने के लिए क्यों कहा गया? बिना उस पांच सब्जेक्ट के अलावा किसी का इसमें 99.9% चांस है कि नहीं होने वाला है, क्योंकि जो पंद्रह अंक बोनस का क्राइटेरिया है वो मिल जाएगा जिनको, वहीं टॉप रैंक पे रहेंगे और उनका बहाली होगा। तो अगर भीड़ आपको नहीं जुटाना था तो इन लोगों को रोक देते कि जो ये पाँच छः सब्जेक्ट है, जैसे होम साइंस है, साइकोलॉजी है, जो आप विज्ञापन में दिए हुए हैं छः सब्जेक्ट, कंपलसरी कर देते उसको कि इसी से जिसका रहेगा वही लोग अप्लाई करते, भीड़ छट जाती। आखिर होना किसी का नहीं है जो कि उस सब्जेक्ट के अलावा है, लेकिन भीड़ लग गया। तो भीड़ लगाने का क्या मकसद है? इलेक्शन का रैली कराना है क्या? वीडियो बना के दिखाना है कि इतना लोग आया था, इतना लोग अप्लाई किया? ये सब बेसिक चीज़ है। डिपार्टमेंट को देखना चाहिए कि अगर नंबर बेसिस पर हो रहा है, वरीयता किसी चीज़ को किसी सब्जेक्ट के लिए दिया जा रहा है तो उन्हीं का होना है, नहीं तो अगर किसी का भी अगर इस सब्जेक्ट के अलावा होता है तो हमको बताइएगा ज़रा।
ऐसा सरकार से मेरा आग्रह है कि सब बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अगर आधे लोग छंट जाते जिनका नहीं होना है, ऐसे भी नहीं होना है, तो अप्लाई ही नहीं करते। तो यही दो तीन डिमांड था। सोचा कि आप पिछला वीडियो मेरा बहुत लोग देखा है, 2000 के आसपास अभी तक एक सप्ताह में देख लिया है। हमको उम्मीद नहीं था कि लोग देखेगा। सिंपल हम अपने रूम में वीडियो बना के डाल देते हैं, ऐसा कुछ मेरा मार्केटिंग टीम नहीं है, उसके बावजूद इतना लोग देख रहे हैं। तो हमने सोचा कि एक और वीडियो आपको बना के बता दूं, और जो ये लेटर हम भेजेंगे डिपार्टमेंट को वो भी हम शेयर कर देंगे आपके साथ। कृपया हमको सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दो ही मुद्दा पे अभी हम वीडियो बना रहे हैं, एक सहारा इंडिया है और दूसरा लेडीज़ सुपरवाइज़र है। बाकी अगर कुछ और आप लोगों को लगता है कि हमको बोलना चाहिए तो हमको आप भेजें। मेरा नंबर, मेरा ईमेल आईडी सब कुछ मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में आपको, डायरेक्ट वहाँ आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और कोई मेरा चार्ज नहीं है। ठीक है, टाइम देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।